गोंदिया बड़े शहरों की तर्ज पर गोंदिया शहर का भी तेजी से विकास हो रहा है। नगर विकास योजना के साथ शहर को आधुनिक शहर बनाने के लिए क्षेत्रीय विधायक विनोद अग्रवाल अच्छे विचारों के साथ आगे बढ़ रहे हैं।
गोंदिया को राष्ट्रीय राजमार्ग से जोड़ने वाली सड़कों के निर्माण पर चर्चा के लिए पिछले एक दो साल से वह कई बार केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी से मिल चुके हैं, जिस पर केंद्रीय मंत्री ने गोंदिया को विकास के मामले में आगे ले जाने का वादा किया है। आज उसी कड़ी मेहनत का नतीजा है कि गोंदिया में करीब 500 करोड़ रुपए की लागत से राष्ट्रीय राजमार्ग का विकास कार्य शुरू हो गया है। विधायक विनोद अग्रवाल ने कहा कि हम गोंदिया को आधुनिक, औद्योगिक और समृद्ध शहर बनाने के लिए प्रतिबद्ध है। गोंदिया शहर को राष्ट्रीय राजमार्ग से जोड़ा जाए, नए हवाई अड्डा बनाए जाए, शहर को आधुनिकता की ओर बड़ा बनाने का यह मेरा प्रयास है। शहर की भूमिगत सीवरेज योजना, भूमिगत विद्युतीकरण का कार्य भी चल रहा है। उन्होंने कहा कि अब शहर में गोंदिया से तिरोड़ा राष्ट्रीय राजमार्ग का सीमेंटीकरण कार्य शुरू हो गया है। साथ ही गोंदिया से आमगांव राष्ट्रीय राजमार्ग को जोड़ने का काम शुरू हो गया है। बालाघाट टी पॉइंट से लेकर जिला कलेक्टर कार्यालय सरस चौक और सरस चौक से करंजिया पुलिस मुख्यालय तक बाईपास सड़क को डामरीकरण का कार्य भी चल रहा है। कलेक्ट्रेट सरस चौक से फूलचूर नाका होते हुए फूलचूर तक सड़क को पक्का करने का काम भी जारी है। विधायक अग्रवाल ने कहा कि राजेगांव से रावणवाड़ी रोड पर डामरीकरण का काम जोरों पर है और रावणवाड़ी से गोंदिया मराटोली टी पॉइंट का काम जल्द ही पूरा कर लिया जाएगा। इन कार्यों के अलावा ग्रामीण क्षेत्रों से नागरिकों की आवाजाही के लिए पूरे विधानसभा क्षेत्र में सड़क निर्माण और मरम्मत का काम चल रहा है। विधायक विनोद अग्रवाल ने कहा कि जल्द ही गोंदिया क्षेत्र सड़कों के मामले में तेज और चुस्त होगा और हम यात्रियों को बड़ी राहत देने के लिए प्रतिबद्ध है। गोंदिया से BCN NEWS के लिए अभिषेक भटनागर की रिपोर्ट।